कोई अपनी फैमिली के साथ गर्मी की छुट्टियों में गांव जा रहा होता तो कोई नौकरी की तलाश में नए शहर। कुछ ऐसा ही तो नजारा होता है ट्रेन के सफर का। अनजान लोगों से अपना सामान बचाते हुए शुरू होने वाला सफर खत्म होता था उन्हीं फैमिलीज के साथ खाना शेयर करते हुए। और आगरा का पेठा, गुजरात का ठेपला और महाराष्ट्र का वड़ा पाव, ये सब भी तो खाना होता था स्टेशन पे। और इतना सब ठूसने के बाद खिड़की से हर पल बदलते गाँव शहर देख के जो आंख लगती थी तो अगले दिन वो अनजान लोग ही उठाते थे कि बेटा उठ जाओ, तुम्हारा स्टेशन आ गया है।